हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे CET EXAM का ADMIT CARD कैसे डाउनलोड करें और एग्ज़ाम सेंटर में हमें क्या क्या लेकर जाना है। सबसे पहले हमें अपना ADMIT CARD कैसे डाउनलोड करते हैं यह देखते हैं। दोस्तों, H S S C ने एक लिंक दिया है जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इस लिंक को ओपन करते हैं। लिंक को ओपन करने के बाद आपको यह पेज दिखाई देगा। इस पेज पर सबसे पहले आपको registration number, date of birth और कैप्चा कोड दिखाई देगा। ये सब कॉलम फिल करने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। दोस्तों, लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपका ADMIT CARD डाउनलोड हो जाएगा। अब हमें H S S C ने जो इंस्ट्रक्शन दी हैं उनके बारे में पढ़ते हैं। ADMIT CARD के नीचे हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में इंस्ट्रक्शन दी गई हैं। हमें इसको ध्यान से पढ़ना है। दोस्तों, इन इंस्ट्रक्शंस को हमें ध्यान से पढ़ना है। इन इंस्ट्रक्शन में बताया गया है कि आपको ADMIT CARD की कॉपी, दो फोटो जो आपने रजिस्ट्रेशन करने के साथ लगाई थी, इसके साथ साथ एक आईडी प्रूफ लेकर जाना है। दोस्तों, पेज नंबर चार पर दिए गए अंडरटेकन को बिना साइन और थंब को छोड़कर बाकी सभी डिटेल्स हमने एग्ज़ाम से पहले भरनी है। दोस्तों, साइन और थंब आपको एग्ज़ामिनर के सामने लगाने हैं। एग्ज़ाम में आपको जो चीज़ें नहीं लेकर जानी हैं उनमें मुख्य pen, pencil, eraser, blade, fluid. दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें।